जब भी बात अवर पोपलेशन का आता है इसका मतलब होता है धरती के कैरिंग कैपसिति से पोपलेशन का जादा हो जाना जो ही बहुत ही तेजी से बढ़ रहा है और इसमें इंडिया की बात करें इंडिया सारा रेकॉर्ड ही तोड़ रहा है जब इंडिया में अजान्दी के टांव पर से चाइप 65 ऑजब यहीं से भड़ करोड से बढ़ पोपलेशन हो गए 111 करोड और बढ़ फीर वीशत्ता बात करें अभी इंडिया को पोपलेशन है सबसे पहला रीजन है देत रेट में कमी Death rate का मतलब होता है कि हर साल कितने लोग मर रहे हैं अगर पिर्थवी पे हर साल जितना बच्चा जनम लेता है उतना ही लोग मरेंगे यहां का population एस्टिबलाइज रहेगा पूरा balance रहेगा लेकिन अभी ऐसा नहीं हो रहा है अभी बहुत कम लोग मर रहे है जितना बच्चा जनम ले रहे उसके comparison वे जिससे क्या औरा है population increase कर रहा है दुसरा रीजन है agriculture advancement टेकनलोजी में revolution और population में explosion दोनों एक ही time हुआ है agriculture revolution, fertilizer, harvest site, pesticide यह सब इस्तमाल करके food production बहुत तेजी से बढ़ा दिया है जिससे जितना भी लोग है उसको unlimited food का access मिल गिया है जो ये भी एक region है population explosion का नेक्स्ट है medical facility में improvement होना इस टेकनलोजी revolution में medical field बहुत ही तेजी से improvement हुआ है जिसके बज़से बहुत खतरनाक महमारी और खतरनाक बीमारी का इलाज मिल चुका है जिससे death rate slow हो गया है और ये भी एक region population explosion का और medical में टेकनलोजी advance होने को वैसे पहले जो बच्चा जनम लेते ही मर जाता था वो भी नहीं मरता है आपको एग रिपोर्ट दिखाते हैं 1950 में 1000 बच्चा जो जनम लेता था उसमें से 181 का death हो जाता था लेकिन इन नमर अभी घट के सिर्फ 28 हो गया है तब खुद सुचे medical facility कितना improve किया अगला रिजन है lack of family planning हमारे जैसे बहुत सारे लोग है जो अनपड है और गरीबी रेखा का नीचे आते हैं उनके पास family planning का कोई भी knowledge नहीं है और वही लोग क्या करते हैं अपने बच्चे को बहुती कम एज में साधी कर देते हैं जिससे क्या होता है उनके बच्चे को जाइदा बच्चा होने का chance रहता है और इन लोगों को अवर पप्लेशन होने से कोई भी फर्क नहीं पड़ता और इसमें इनका भी fault नहीं है man problem education का और सबसे लाक्ष्ट रिजन है पूर कॉंट्रासेप्टिब यूज कॉंट्रासेप्टिब नहीं यूज करने का बज़त से भी नव चाहते भी बच्चा हो जाता है जो हमारे दिसका एक major problem है और पप्लेशन का सबका वज़ा और पप्लेशन ही है हम सारे problem को one by one देखते हैं सबसे पहला problem है depletion of natural resources धर्थी पर natural resources limited है जैसे food हो गया water हो गया लेकिन अगर population unlimited हो जाएगा उससे कभी ने कभी resource तो खतम हो गा ही उसके बाद लोग एक दूसरे को मारके ही खा जाएंगे दूसरा problem है conflicts and wars जैसे भी resource का बातके तो जैसे पानी हो गया पानी की चलते ही बहुत सारे countries में तनाव चल रहा है क्योंकि जाएदा population है तो जाएदा पानी का demand है लेकिन उसके पास resource तो limited ही है तो बहुत सारे country के बीच में इससे मतलब लड़ा चुगा होती रहता है और कुछ लोगे तो ऐसा ही मानना है कि तीसरा विश्यूत पानी के बज़े से ही होगा अफरिका में तो इस है बहुत सारा country जहाँ पे साब पानी आदमी को पीने के नसीब ने होता है और जहाँ पे मिल रहा है वहाँ पे लोग unlimited इसका वेस्ट कर रहा है अगला problem है unemployment का बढ़ना अभी ही देख लिए इंडिया का हाल कितना ज़्यदा unemployment हो गया है और धिरे-धिरे unemployment और बढ़ेगा क्योंकि job तो limited ही है लेकिन population बढ़ते ही जा रहा है और सब government को ही दोसी मान रहा है आप एक जानपल समझेए कोई एक जान में सिर्फ 1000 सीट है लेकिन उसके लिए जो फॉर्म भराता है वो 5 लाग लोग फॉर्म भरते है जिसमें से सिर्फ 1000 ही पास होंगे 1000 को ही जॉब लगेगा और जो बाकी रहे गया गोवर्मेंट को गाली देगा अभी हमारे कंट्री में यही चल रहा है नेक्स प्रॉब्लम है हाई कोस्ट अब लिभींग और पॉपलेशन का बज़ा से सप्लाई और डिमांड में बहुत ज़दा डिफरेंस हो गया है इसके बज़े से हर एक बेसिक से बेसिक चीज जिससे खाना हो गया, कपरा हो गया, बेसिक एडिकेशन हो गया, चाहे बेसिक हेल्थ केर हो गया, इस सब महंगा होते जा रहा है इसका मतलब है कि आपको सर्भाइब करने के लिए जाहे आपको अपने फैमिली को फीड कराने के लिए जैदा रुपया पे करना पड़ेगा अगला प्रॉब्लम तभी चली रहा है पेंडेमिक्स और एपीडेमिक्स प्रॉब्लेशन के बज़ा से प्रॉब्लेशन डेजिटी बहुत ही हाई रहता है जिसके बज़से कोई साभी इंफेक्ट्यस डीजीज बहुत ही तेजी से फैलता है इसे अभी सहर में देखिये जहां कांज़ village जिदा है वहां पर कितना तेजी से फैला लेकिन गवंग की बा तोर्ट गौर से सुनिएगा, जब से धर्ती बनी है, तब से धर्ती पे पांच species राज कर चुका है, और हम लोग चुपने चट्टा species है, और बाकी जो 5 species है, वो कोई ने कोई बज़ा से समाप्त हो गिया है, जिसमें से आप एक को जानते भी होंगे, डैनासोरस, जो एक नेच जारगुना तेजी से बढ़ रहा है, वो भी खुद के बज़त से, तो यह अनुमान लगा जा रहा है कि अगर यह ऐसे ही चलता रहा, तो आने वाले 100 से 200 साल में सब खतम हो जाएगा, अब बात करते हैं इसको solution पे, तो आब वो क्या लगता है, अगर चैना का one chant policy इंडिया में पैता कर सकता है, लेकिन अगर वो twins या triplets रहा, तो वो allow रहेगा, इसके बज़त से धरच्छे में, जो normal rate था, twins या triplets का, वो दुगुना हो गया चैना में, हमारे समाज की तरह ही, Chinese समाज, male dominating है, मतलब वहाँ पे भी male child को ज़्यादा prefer के जाता है, इसके बज़त से female child का बह ज़्यादा हो गया था, उसके बज़े से वहाँ पे एक bride price system स्टार्ट हो गया, जिसमें क्या होता था कि किसी भी लर्का को साधी करना है, तो लर्की को पैसा देगा, जो फैमिली ज़्यादा पैसा देगा, लर्की उसी से साधी करेगी, इस सब बज़े से चैना में one child policy एक पैलर रहा और हार कर चैनीज गवर्मेंट दरपंदर में इसको पूरा बंद कर दिया, आप खुद सोचिए इंडिया में होगा तो क्या इसका असर परेगा, दुसरा बात करते हैं, 1976 के इमर्जंसी टैम में, किंद्रा गांधी जी ने एक प्रोग्राम चलाया, एस्टेलाइ पूरी तरह से फेलर रहा, यह सब तो प्रोग्राम था जो पास्ट में गवर्मेंट चलाया हुआ था, और उसका कोई भी एफेक्ट नहीं परा, तो हम बात करते हैं, इसका क्या सोल्यूशन है और पॉपलेशन का, इसका सोल्यूशन बहुत ही सिंपल है, वो है बेटर जो एश्टेट का लिटरसी रेट है, और उसका फटलेटी रेट है, दोनों कनेक्टेड है इक दूसरे से, लिटरसी रेट का मतलब होता है कि एक पॉपलेशन में कितना परसंटेज लोग पढ़ लिक सकते हैं, इसमें इंडिया की एबरेज लिटरसी रेट है 77.7% और एश् जेल होता है दो, इसका मतलब होता है कि कोई भी औरत अपने लाइफ टाइम में सिर्फ दो बच्चे को जनम देगी, इससे पॉपलेशन पूरा बैलेंस बना रहेगा, लेकिन कभी-कभी क्या होता है, बच्चा जनम होते ही मर जाता है, उसके वाज़स इस बहली को 2.1 रखा तो यहां का फटलेटी रेट है 3.4, आप खुद सुचे कि एडुकेशन और पॉपलेशन से कैसे कनेक्टेड है, इसलिए बेटर एडुकेशन के साथ साथ, एडुकेशन फूर गॉल्स चैट बहुत ज्यादा इंपोटेंट है, और इंडिया का फटलेटी रेट की बात करें तो वह है 2.21 जो कि परफेक्ट है, लेकिन इसका इफेक्ट अभी नहीं दिखेगा, इसका इफेक्ट दिखेगा तो है चालिस के बाद, उसके बाद ही पॉपलेशन कंट्रोल होगा, नेक्स सोलिस्वन है फैमली प्लानी को लेके एवर्नेस फिलाना, और सेक्स एडुकेशन को बच्चों को सिखाना, इसका भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट परेगा हमारे और पॉपलेशन को कंट्रोल करने में, और अगर कोवर्मेंट ढंक से एडुकेशन पर फोकस करे, तो पॉपलेशन जरूर जल्द ही कंट्रोल होगा, यहां तक देखे निकले धन्यवाद, च करेंशन जरूर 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 जल्द हैं